हेलो एवरीवन, और इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम और D F T के कुछ क्वेश्चंस के बारे में। यहाँ पे हमने दो signal लिए हैं, एक लिया हमने डेल्टा एन और दूसरा लिया ए की पावर एन u n. जो ए एन क्या है यहाँ पे, जब मोड ऑफ जब मोड लें उसका क्या होना चाहिए, वन से छोटा होना चाहिए। तो हम इसका D F T कैसे निकालेंगे, देखो आराम से निकाल लेंगे दोनों का। हम सबसे पहले शुरू करते हैं, पहले D F T का फॉर्मूला लिखते हैं जो हमने सबसे कल देखा था। एक्स ऑफ ई की पावर जे ओमेगा का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, n equals to minus infinity to plus infinity. दो फॉर्मूले बताए थे मैंने निकालने के, एक तो पीरियोडिक के लिए, एक दूसरा नॉन पीरियोडिक के लिए। तो डेल्टा एन तो नॉन पीरियोडिक है, तो इसके लिए तो नॉन पहला वाला फॉर्मूला लगाएंगे, यानी जो हम मेन फॉर्मूला पढ़ते हैं ई की पावर जे ओमेगा एन, ठीक है, ये फॉर्मूला था। तो यहाँ पहले पार्ट में एक्स एन की जगह कितना दे रखा, डेल्टा एन, तो हमारा यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, एक्स ऑफ ई की power j omega n equals to minus infinity to plus infinity, x n की वैल्यू रख दो यहाँ पे कितनी, डेल्टा एन ई की power minus j omega n. अब यहाँ पे क्या करना है, जब भी डेल्टा एन किसी फंक्शन के साथ आता है तो क्या कर देते हैं, अगले वाले फंक्शन जिस वेरिएबल में है उसी वेरिएबल में उसकी वैल्यू क्या कर देते हैं, जीरो। यहाँ पे एन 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 वेरिएबल में तो अगले जो भी मल्टीप्लाई हो रहा होगा उसके साथ उसमें क्या रख देंगे, एन इक्वल्स टू जीरो रख देंगे। तो हमारा ये आगे क्या हो जाएगा, जब मैं रखता हूँ तो इसमें क्या बन जाएगा, ये एक्स ऑफ जे ओमेगा, ये आगे आगे वाला फंक्शन क्या, ई की power minus j omega n, e की power minus j omega n की जगह कितना लगा दूंगा मैं, जीरो। तो ये हो जाएगा कितना, इसको मैंने सोल्व किया, ई की पावर जीरो, ई की पावर जीरो की वैल्यू कितनी होती है, वन, यानी एक्स ऑफ ई की power j omega is equals to कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है। हर जगह वन ही आता है, कोई सा भी ट्रांसफॉर्म देखो जब भी करते हैं इसका इम्पल्स का, ठीक है। तो हमारा पहला फॉर्मूला आ चुका है जो कि हमें याद रखने, टेबल बनाते हुए चलना, ठीक है। थोड़े से फॉर्मूले होंगे दस बारह। डेल्टा एन का D T F T कितना होता है, वन होता है, ठीक है। पहला फॉर्मूला आ चुका। आगे पढ़ते हैं, सेकंड वाला करते हैं, ए की power n u n mod of n, ठीक है। तो इसको समझते हैं कि मोड ऑफ ए, पहले ये चीज क्या है बता रही है, ठीक है। ये ऐसे ही क्यों नहीं है, ए की कोई भी वैल्यू क्यों नहीं हो सकती, ये इसलिए मैंने बताया था कि D F T उन्हीं signal का एग्जिट कराया जो कन्वर्ज करते हैं, ठीक है। तो इसको कन्वर्ज होने के लिए क्या होगा, ए की वैल्यू एक से छोटी क्यों होनी चाहिए, मैं यहाँ पे ये बताता हूँ। सेकंड क्वेश्चन को यहाँ पे नीचे उतार लेते हैं।
अब देखो यहाँ पर मैं इसको दिखाने की कोशिश करता हूँ। मोड ऑफ ए क्या होना चाहिए, एक से कम होना चाहिए, तो ए की जगह क्या ले लेते हैं हम, एक से छोटा कोई भी नंबर वन बाई टू, ठीक है। अब मैं वन बाई टू लेता हूँ तो क्या होगा, वन बाई टू की पावर एन हो जाएगी ये यू एन, और यू एन आ रहा है तो जीरो से वैल्यू रखने शुरू करेंगे, तो वन अपॉइंट टू की पावर जीरो यानी कितना आ गया वैल्यू, वन आ गया, ठीक है। यहाँ तक बात समझ आई। अगले वन होगी, फिर टू, ऐसे चलता चले आएगा। जब वन रखेंगे तो पावर कितनी हो जाएगी, वन अपॉइंट टू की पावर वन यानी वन बाई टू, यानी हा, हाफ हो गया वैल्यूज की, ठीक है, वन पॉइंट फाइव। अगली बार रखेंगे कितना हो जाएगा, वन अपॉइंट टू की power two, one upon two की पावर टू कितना हो गया, वन अपॉइंट फोर, यानी इसका भी आधा। तो हो क्या रहा है यहाँ पे, अगली बार वन बाई थ्री रखे, तीन रखेंगे कितना आ जाएगा, वन अपॉइंट टू की पावर तीन यानी वन अपॉइंट एट, इसका भी आधा। तो यहाँ पे तुम एक चीज देख रहे होगे, ये वाली चीज देख रहे होगे, ये चीज क्या हो रही है, एग्जैक्टली क्या हो रहा है, ये नीचे की तरफ जा रही है, ठीक है, ये क्या नीचे की तरफ जा रही है, तो इसका मतलब क्या है, ये signal कन्वर्ज कर रहा, तो इसका D F T क्या होगा, एग्जिट करेगा, ठीक है, क्या करेगा, एग्जिट करेगा। ऐसा ना हो कि जैसे आप वैल्यू लगाते जाओ उस signal की वैल्यू बढ़ती चले आए, तो इसका मतलब वो क्या रहा, इन्फिनिटी की तरफ बढ़ रहे हो ना तुम, यानी जितनी बड़ी वैल्यू रखोगे उतनी बड़ा बड़ा आंसर आएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, उल्टा आना चाहिए, जितनी बड़ी वैल्यू रखो उतना छोटा आंसर आना चाहिए, उससे होता है signal कन्वर्ज, ठीक है। तो अब देखो, तो इसका एग्जिट कर जाएगा, मैंने बता दिया क्यों कर जाएगा। अब बस निकाल लेते हैं फॉर्मूले में, मैं सारी चीजें रख के, तो पहला फॉर्मूला लिख लेते हैं, कितना होता है, एक्स ऑफ ई की पावर जे ओमेगा, ये भी क्या नॉन पीरियोडिक signal है, तो नो, सॉरी नॉन पीरियोडिक है, तो इसका आप क्या लगाएंगे, नॉन पीरियोडिक वाला formula, x of n e की power minus j omega n, तो लगा लगा देते हैं सारी वैल्यू। अब देखो यू एन है तो यू एन है तो कहाँ से signal है, हमारा मिलेगा, जीरो से लेकर कहाँ तक जा रहा है, इन्फिनिटी तक जाएगा ये, ठीक है। तो लिमिट इसकी जो यहाँ पे सम की समीशन की लिमिट होगी कहाँ से कहाँ तक होगी, एन इक्वल्स टू जीरो से लेके इनफाइनाइट तक, ए की पावर एन ई की power minus j omega n. U N U N नहीं लिखेंगे क्योंकि लिमिट में यू एन क्या है, लिमिट में आ गई ना वो चीज, शिफ्ट कर दी हमने, ठीक है, यहाँ पे यू एन मत लिखने लग जाना। तो एक्स ऑफ ई की पावर जे ओमेगा। अब ए, एक बात पढ़ी होगी तुमने, आ, जब दो नंबर्स की पावर सेम होती है तो उन नंबर्स की क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है। तो इसका मतलब अब मैं ऐसा कैसे लिख सकता हूँ, इसकी पावर ए की पावर एन है और ई की पावर माइनस जे ओमेगा की पावर एन, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए ई की पावर माइनस जे ओमेगा की पावर एन लिख सकता हूँ, राइट, क्योंकि अब देखो पावर डिस्ट्रीब्यूट कर लो, ए की पावर एन हो जाएगी और ई की पावर माइनस जे ओमेगा एन हो जाएगी। अब देखो यहाँ से ये क्या बन रहा है, अगर मैं इसको थोड़ा सा ओपन करूं तो ये किस टाइप का दिखेगा, ए ई की पावर माइनस जे ओमेगा की पावर जीरो। मैं केवल ओपन करके दिखा रहा हूँ, ये बुक में कभी नहीं मिलेगा, इसके बाद डायरेक्ट आंसर मिलेगा, ठीक है, क्योंकि सीखना चाहिए, आना चाहिए तुम्हें। ये कैसा आया था, स्टार से पहले एन की पावर जीरो रख, एन की जगह जीरो रखा, फिर वन रखा, फिर क्या रखेंगे, टू रखेंगे, एंड सो ऑन, इनफाइनाइट तक जाएगी ये बात, ठीक है। तो ये एक इसे कोई भी टर्म मान लो, तो यहाँ पे ये देख रहे होगे क्या कौन सी सीरीज बन रही है, ये क्लास टेंथ में पढ़ते थे हम, जीपी सीरीज बन रही है। देखो कॉमन रेशियो है इसका, एक ए की पावर जे ओमेगा, हर जगह एक ए की power j omega common ratio मिलेगा हमें, तो इसे मैं जीपी सीरीज बोल सकता हूँ। ये कैसे है मेरा जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन, ठीक है। क्या कौन सी सीरीज है ये, जीपी सीरीज। अब जीपी सीरीज में सम का फॉर्मूला क्या होता था इनफाइनाइट के लिए, सबने पढ़ी होगी, आर डी शर्मा में होता था, शायद एन सी ई आर टी में भी होता था, दोनों में होता था। तो इनफाइनाइट के लिए जो फॉर्मूला होता था जीपी सीरीज में सम का फॉर्मूला, वो क्या होता था, S equals to A upon one minus R, ठीक है, जहां पे आर की जो वैल्यू होती थी क्या होता था, वन से कम, ठीक है, तभी एग्जिट करता था। और हमारा फॉर्मूला क्या इसी पे बेस्ड है, आर हमारा यहाँ पे क्या ए ई की पावर माइनस जे ओमेगा, देखो यहाँ पे तुम इस वैल्यू को लगा दोगे ई की पावर जे ओमेगा मोड तो वन हो गया, तो मोड ऑफ ए के क्या वन से कम, ये हम मान के चले थे। तो यहाँ पे मुझे ए की वैल्यू क्या मिल गई, कंपेयर किया मैंने ऊपर से, तो ए बराबर तो मिल गया ए ई की ए क्या फर्स्ट टर्म, ठीक है। देखो मैं डायरेक्ट लिख सकता था आंसर, लेकिन मैंने नहीं लिखा ताकि मैं बता सकूँ ये चीज़ें कहाँ से आई हैं, ठीक है। किसी पावर जीरो होती है तो उसकी वैल्यू वन होती है, ये तो पता ही है। आर क्या होता है, कॉमन रेशियो, यानी सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करते हैं, ए ई की पावर माइनस जे ओमेगा की पावर वन, किसी भी नेक्स्ट टर्म को उसके प्रीवियस टर्म से डिवाइड करने वाली चीज को क्या कहते हैं, उसका कॉमन रेशियो यानी आर, या second term upon first term, ऐसे सिखाया जाता है स्कूल में, ठीक है। तो नीचे वाली वाली वैल्यू तो वन है, ए ई की पावर जे ओमेगा, तो ए की वैल्यू मिल गई, आर की वैल्यू मिल गई, तो हमारी जो ये इसका सम कितना हो जाएगा सीरीज का, एक्स ऑफ ई की पावर जे ओमेगा कितना आ गया मेरा, कितना आ गया, ए की जगह तो वन है और आर की जगह कितना, ए ई की पावर माइनस जे ओमेगा, जहां पे क्या आना चाहिए, मोड ए क्या आना चाहिए, एक से कम, ठीक है। फॉर्मूले में ये चीज ध्यान से देनी है, वो कभी कभी जब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ गया ना, वहां पे mod of A greater than one लिखा होगा यही फॉर्मूले के साथ, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने दो फॉर्मूले देख लिए, एक यू एन का देखा, एक ए डेल्टा एन का देखा, एक ए की पावर एन यू एन का देखा, ठीक है। सबका एकदम बनाते चलो फॉर्मूले, हम एक शीट बनाते चलना। तो हमने पहले फॉर्मूला देखा यहाँ पे डेल्टा एन का जो D D T F T है वो कितना था, वन था, ठीक है। और ए की पावर एन u n का D T F T कितना था, अभी हमने निकाला, कितना आया one upon one minus a e की पावर माइनस जे ओमेगा, ठीक है। जहाँ पे ए की डेफिनेशन क्या क्या होनी चाहिए, वो एक से कम होनी चाहिए जब भी इसका एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। देखो यही सब था बस, और यही याद रखना, ठीक है। इसको कर देते हैं बॉक्स में क्लोज, ऐसी तरह से बॉक्स बना के चलते रहो, एंड में जाके क्या करना है, सारे फॉर्मूलों को एक साथ लिख लेंगे, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ आया होगा। और फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ, ठीक है।